गोवर्धन में मंदिर में दान में आई 1 करोड़ 9 लाख की राशि लेकर सेवायत फरार हो गया। वह पैसों को बैंक में जमा कराने के लिए निकला था। इसके बाद न बैंक पहुंचा न ही मंदिर वापस पहुंचा। उसका फोन बंद आ रहा है। मंदिर प्रबंधक ने शिकायत दर्ज कराई है। गोवर्धन थाना क्षेत्र के प्रमुख मंदिर मुकुट मुखारबिंद के सेवायत पर 1,09,37,200 रुपए लेकर फरार होने का आरोप है। इसके लिए थाने में शिकायत दर्ज कराई गई है। शिकायत में मंदिर प्रबंधक चंद्र विनोद कौशिक ने आरोप लगाया कि सोमवार को मंदिर की ठेका धनराशि के करीब 1 करोड़ 9 लाख लेकर सेवायत दिनेश चंद्र निवासी 10 विसा Govardhan Union Bank of India में जमा कराने गया था। उसने जालसाजी की और धनराशि को बैंक में जमा नहीं किया। धनराशि लेकर सेवायत फरार हो गया है। काफी बार फोन करने के बावजूद भी उसका फोन बंद जा रहा है। एसपी देहात त्रिगुण बिसेन ने बताया कि आरोपी की गिरफ्तारी के प्रयास किए जा रहे हैं।
मंदिर के सरयनामे के शर्त के अनुसार मंदिर ठेकेदार ही बैंक में धनराशि को जमा करने के लिए जाते हैं। 29 तारीख को इसी क्रम में मंदिर ठेकेदार बैंक में धनराशि को जमा करने के लिए करके मंदिर से निकला था, लेकिन वह धनराशि हमने जब बैंक में जाकर पता किया तो वह धनराशि बैंक में न पहुंचकर वह ठेकेदार कहीं लेकर के उसे गायब हो गया है। बैंक में पुलिस में जिसकी मंदिर प्रबंधन के द्वारा एफआईआर भी दर्ज कराई गई है और पुलिस उसकी जांच में जुटी हुई है।
टोटल कितनी धनराशि थी?
टोटल धनराशि मंदिर की जो जिस ठेकेदार पर शेष बकाया जो राशि थी 1,09,37,200 रुपये बाकी है।
अगर इसका पैसा समय पर अगर जमा नहीं हो पाता है तो क्या कुछ कार्रवाई होती है?
इसके कारोबार कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाती है। जैसा रिसीवर साहब का, जैसा हमारी माननीय न्यायालय जी का आदेश होता है, उस प्रक्रिया के अंतर्गत हम उस कार्रवाई को आगे अंजाम देते हैं।
क्या है मामला?
देखिए, थाना गोवर्धन क्षेत्र में मानसी गंगा मंदिर पड़ता है। उसका जो वर्तमान ठेकेदार था दिनेश चंद, वो मंदिर की धनराशि करीब 1 करोड़ 9 लाख रुपया लेकर के बैंक में जमा करने के लिए गया था तथा बैंक नहीं पहुंचा, रास्ते से गायब हो गया। इसके संबंध में सुसंगत धाराओं में अभियोग पंजीकृत करा दिया गया है थाना गोवर्धन पर। इसकी तलाश की जा रही है और इसको मिलने पर अग्रिम विधिक कार्रवाई की जाएगी।